हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GStales पर। बहुत बहुत दिनों बाद वापस आए हैं, सो वेलकम बैक। इस बार जनरल स्टडीज़ के जो सामान्य अध्ययन के जो स्टैटिक पोर्शन है उन सब्जेक्ट्स को हम वीडियो के फॉर्म में देखेंगे, जिसमें कि हमने जो हमारा बेस है कंटेंट क्रिएट करने का वो है घटनाचक्र 2023। उसके बेस पर वहाँ के क्वेश्चंस, वहाँ का जो संक्षेप में जो समरी दिया होता है उसके साथ साथ हम अपनी तरफ से काफ़ी ज़्यादा Simplified करके और उसमें वैल्यू ऐड करके नोट्स हम बना रहे हैं, तो जिसके बेस पर ये वीडियोस बन रही हैं। ऐसे मतलब जितने भी लेक्चर हो जाएंगे 20-25 के आसपास उतने बनेंगे, तो वो भारत के भूगोल में कवर किया जाएगा। वो ज़्यादा भूमिका नहीं बनाते हुए बस इतना कहना चाहेंगे कि अब क्वेश्चन की लेवल को ध्यान में रखते हुए, जैसे कि UPPCS हो गया, RO ARO हो गया, प्रीलिम्स है, या UPSC prelims तो ऑलरेडी है उन सब का, या UKPSC का भी जो नोटिफिकेशन है, इन सब का जो लेवल क्वेश्चंस का वो लगातार बढ़ रहा है। ठीक है, तो बहुत बेसिक जो आप पूर्वावलोकन सिर्फ पढ़ लेते थे, क्वेश्चन सॉल्व कर लेते थे, हालांकि वो अब तक सफिशिएंट हुआ करता था, लेकिन कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के बिना चीज़ें अब जो है सॉल्व नहीं होंगी, चाहे आप जो भी हाल फिलहाल के क्वेश्चन पेपर देख लें। उसके साथ ही साथ और दूसरे भी जो एग्ज़ाम हैं UPSSC के या SSC के, UPP, bank, railway, इन सब के क्वेश्चंस अभी भी थोड़े बेसिक हैं, वन लाइनर टाइप के हैं। तो अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, फैक्ट्स याद हैं, तो इन सब में भी बहुत हेल्पफुल होने वाला है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं भारत का भूगोल, इसका पहला लेक्चर। क्षेत्रफल एरिया, ठीक है, भारत जो है एक साउथ एशियन कंट्री है, दक्षिण एशिया में है। इसका जो आकृति, इसकी इसकी जो आकृति जो शेप है वो अनियमित चतुष्कोणीय आकृति है। ठीक है, अनियमित चतुष्कोणीय आकृति, that is irregular quadrangular shape. ठीक है, और ये हिंद महासागर के उत्तर में अवस्थित है। बहुत बेसिक सी बातें हैं। अब उसके साथ नेक्स्ट आते हैं जो हमारा इंडिया है, इंडिया, ठीक है, कुछ यहाँ पे देख देख सकते हैं, वो उत्तरी गोलार्ध में नदर्न हेमिस्फीयर और पूर्वी गोलार्ध ईस्टर्न हेमिस्फीयर में स्थित है। क्योंकि देखिए ये जो इक्वेटर हो गया, ठीक है, भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा जिसे बोलते हैं, उसके जो नॉर्थ में है वो हो गया उत्तरी गोलार्ध, ठीक है, इतना पूरा एरिया। और ये हमारा जो प्राइम मेरिडियन है, ठीक है, या प्रधान याम्योत्तर रे, रेखा जिसे बोलते हैं, जीरो डिग्री अच्छा देशांतर जिसे बोलते हैं, उसके पूर्व में जितनी मतलब एरिया है ये ये हो गया आपका पूर्वी गोलार्ध, ईस्टर्न हेमिस्फीयर। तो इस इस हिसाब से हमारा जो इंडिया है वो पूरी तरीके से उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में अवस्थित है। ठीक है, भारत विश्व में क्षेत्रफल की दृष्टि से सातवां, ठीक है, और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा देश है, सातवां। सबसे पहला रूस, कनाडा, संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन, ब्राज़ील, ऑस्ट्रेलिया के बाद सातवां नंबर पर है। मैप में हम देखते हैं इसको, इसमें कौन कौन से देश हैं। टॉप टेन कंट्रीज़ को अगर देखा जाए एरिया वाइज तो सबसे पहले है रसिया, ठीक है। रसिया को देख के ऐसे लगता है जैसे कि ये कोई अपने आप में कॉन्टिनेंट हो, है ना, कोई महाद्वीप हो। उसके दूसरे नंबर पे है कनाडा, ठीक है। कनाडा यहाँ पे आप देख सकते हैं गुलाबी रंग का, ठीक है। फिर United State of America USA, ये से भी काफ़ी बड़ा है। फोर्थ पोजीशन पे है चाइना, ठीक है, फोर्थ पे चाइना है। एंड फिफ्थ पे है ब्राज़ील, तो ब्राज़ील पाँचवें पे है, छठवें पे ऑस्ट्रेलिया, इंडिया सातवें पे है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और आठवें पे है अर्जेंटीना, ठीक है, अर्जेंटीना। कजाकिस्तान जो है वो नाइन्थ पोजीशन पे है, वो यहाँ पे है। और सूडान, सूडान जो है एक अफ्रीकन कंट्री है। तो इस तरीके से देख सकते हैं दो कंट्री जो हैं, कनाडा दूसरे पे है और यूएसए तीसरे पे, फिर उसके बाद चाइना चौथे पे, ब्राज़ील पाँचवें पे, ऑस्ट्रेलिया छठ पे, छठवें पे, एंड इंडिया जो है हमारा सेवन्थ पोजीशन पे है। Okay, moving on to the next slide. अभी इसमें ये बताया गया है कि हाल फिलहाल में जो हमारा लेटेस्ट यूनियन टेरिटरी है वो कौन सा है, वो है दादरा और नगर हवेली तथा दमन और दीव। आपको पहले पता रहा होगा कि दादरा और नगर हवेली तथा दमन और दीव जो हैं ये अलग-अलग यूनियन टेरिटरी या कहें केंद्र शासित प्रदेश हुआ करते थे, लेकिन 26 जनवरी 2020 से इन दोनों के एक में समाहित कर लिया गया, सम्मिलित कर लिया गया, जिसकी वजह से दादरा और नगर हवेली तथा दमन और दीव अब सिर्फ एक ही केंद्र शासित प्रदेश हैं। उससे पहले आपको पता होगा कि थर्टी फर्स्ट अक्टूबर ट्वेंटी नाइनटीन में जम्मू और कश्मीर राज्य के पुनर्गठन के आधार पर जब थ्री सेवेंटी आर्टिकल को समाप्त किया गया था तो जो है जम्मू और कश्मीर को तथा लद्दाख को अलग-अलग यूनियन टेरिटरी बना दिया गया। उसके पहले जम्मू और कश्मीर जो है एक राज्य हुआ करता था। कुल मिला के अब हाल, हाल में सिचुएशन हमारी ये है कि इंडिया में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, ठीक है। इंडिया में गाँवों की संख्या छः लाख चालीस हज़ार नौ सौ बत्तीस है। बहुत बेसिक सी बात है, हालांकि इस पर क्वेश्चन भी पूछा गया है, लेकिन इसको सिर्फ इसलिए आ, मतलब शामिल किया गया है ताकि अगर बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेट करने की कोशिश की जाए क्वेश्चन में सीधा सीधा तो ठीक है UPPSC या सीजीएल बैंक वगैरह में पूछा जा सकता है, लेकिन अगर UPPCS prelims की बात करें या UPSC prelims की बात करें तो उसमें ये एक स्टेटमेंट के रूप में आ सकता है। पूरा क्वेश्चन तो इतने से नहीं बनेगा, ठीक है। स्टेटमेंट के रूप में आ सकता है कि इंडिया के गाँव की संख्या 8 लाख है या 6 लाख है या 7 लाख है, ऐसे करके, तो 7 और 6 के बीच में छः लाख चालीस हज़ार नौ सौ बत्तीस गाँव हैं इंडिया में। भारत में सर्वप्रथम सूर्योदय अरुणाचल प्रदेश राज्य में होता है, ठीक है।
इसमें आप थोड़ा सा ये देख सकते हैं, जैसे मैंने कहा कि मैंने बहुत सारे मैप को इंक्लूड किया है अपने इस लेक्चर में, और पूरे पीडीएफ में ऐसे ही आपको मैप्स पे मैप देखने को मिलेंगे। कुल मिला के इस मैप्स के थ्रू मैंने कोशिश किया है कि आपको पूरा जो भूगोल है, ज्योग्राफी है, इंडिया की हो चाहे वर्ल्ड की हो, वो ऐसी फ्री में याद हो जाएगी कि दोबारा ज़्यादा दिमाग को जोर न डालना पड़े। नवीनतम जो हमारा ये बना है यूनियन टेरिटरी, वो है दमन, दादरा और नगर हवेली एंड उसके साथ ही दमन एंड दीव, ठीक है। लेकिन उसके पहले वाला जो है ये जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख, आप देख सकते हैं पहले ये पूरा एक एरिया था, अब लद्दाख का जो एरिया है वो जम्मू एंड कश्मीर का लगभग डबल है। वो अलग बात है कि इसमें जो है लद्दाख में खाली दो ही ज़िले हैं और इसमें जम्मू एंड कश्मीर में काफ़ी ज़्यादा ज़िले हैं, ठीक है। तो बस इसका, इस मैप का बस इतना ही मकसद था कि आप देख लें कि लेटेस्ट जो यूनियन टेरिटरी है कहाँ कहाँ पे। भारत का कुल क्षेत्रफल, ठीक है, ये भी एक, एक मतलब हैंडफुल जानकारी हो सकती है, बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। एक रफली आइडिया रहना चाहिए आपको, लगभग जो है बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर भारत का क्षेत्रफल है, बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार, ठीक है, जो कि वर्ल्ड में 2.4% है। संसार के पूरे एरिया का जो हमारा परसेंटेज है वो सिर्फ 2.4% है, जबकि जनसंख्या कितनी है, 17.5% जनसंख्या। विश्व की 17.5% जनसंख्या भारत में निवास करती है, लेकिन उनको ज़मीन मिली है सिर्फ 2.4%, ठीक है। और उस, उस 2.4% का एरिया कितना है, बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है। और भारत की मुख्य भूमि का विस्तार उत्तर से दक्षिण तक बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर है, three thousand two hundred fourteen kilometre. And पूर्व से पश्चिम, ईस्ट टू वेस्ट जो एक्सटेंशन है वो 2933 किलोमीटर है या 2933 किलोमीटर, 2933 किलोमीटर। तो देखा जा सकता है कि उत्तर जो दक्षिण विस्तार है हमारा वो पूर्व पश्चिम की तुलना में थोड़ा सा ज़्यादा है, लगभग दो सौ इक्यासी kilometre, if I am not wrong, दो सौ इक्यासी किलोमीटर जो उत्तर और दक्षिण का जो एरिया है, मतलब लंबाई हमारी एक्सटेंशन है, प्रसार है, विस्तार है, वो पूर्व पश्चिम की तुलना में ज़्यादा है, ठीक है। अब जो भारत का एरिया पूरा वो बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर में से जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है, गैर कानूनी तरीके से पाकिस्तान द्वारा कब्जा किया गया एरिया, वो है अठहत्तर हज़ार एक सौ चौदह वर्ग किलोमीटर, ठीक है। और पाकिस्तान ने चीन को हमारा कुछ एरिया दिया जो है इक्यावन सौ अस्सी किलोमीटर वर्ग किलोमीटर, ठीक है, पाँच हज़ार एक सौ अस्सी किलोमीटर। एंड आपको पता है 1962 में जब मतलब इंडिया पाकिस्तान का वॉर हुआ था, वो इंडिया चाइना का वॉर हुआ था, तो उस टाइम चाइना ने हमारा कुछ एरिया कब्जा कर लिया था जो है सैंतीस हज़ार पाँच सौ पचपन वर्ग किलोमीटर, ठीक है। और ये जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है, अगर आपको मैं थोड़ा मैप के थ्रू दिखाऊं तो इसमें आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से, ठीक है। ये है पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, पाकिस्तान का इस पर जो है कब्जा है, कश्मीर का पार्ट है, ठीक है।
और उसके बाद ये जो एरिया है इसको पाकिस्तान ने चाइना को दिया था 1963 में। इसी में शक्सगाम वैली वैली आता है, सियाचिन ग्लेशियर आप यहाँ से देख सकते हैं। उसके साथ साथ अक्साई चीन का ये एरिया, ठीक है, अक्साई चीन एरिया जो 1962 में इंडिया चाइना के वार के बाद चाइना ने मतलब कब्जा किया हुआ है, तो वो चीज़ है, उसमें अक्साई चीन का एरिया आता है, देपसांग ला। इसके साथ ही साथ हमें ये भी देख लेना चाहिए कि जोजिला पास कारगिल कहाँ पे है, ठीक है, ये है नुब्रा वैली, पूछा जा चुका है इससे क्वेश्चन, लेह की रिलेटिव पोजीशन, ठीक है, N J nine eight four two. तो इसमें अगर आप थोड़ा नॉर्थ और साउथ क्रोनोलॉजी देखें, ऑर्डर देखें, तो इस तरीके से आएगा। नॉर्थ में आ जाएगा, सबसे नॉर्थ में आ जाएगा काराकोरम पास, उसके नीचे है N J nine eight four two, फिर उसके नीचे है नुब्रा वैली, मतलब काराकोरम के साउथ में है नुब्रा वैली, और नुब्रा वैली के साउथ में है लेह, ठीक है। तो इस तरीके से आप कुछ चीज़ें देख सकते हैं। मैप बस इंक्लूड करने का मैंने आपको पहले से आइडिया दे दिया है कि ऐसे थोड़ा-थोड़ा देखते रहिए और कुछ चीज़ें स्ट्राइक करती रहेंगी। नेक्स्ट जो है वो है अक्षांशीय विस्तार, लैटिट्यूडनल रेंज, ठीक है। लैटिट्यूड में भारत का जैसे कि आपको विस्तार बताया ही गया। अब इसमें लैटिट्यूड होता क्या है, अक्षांश होता क्या है, वो होता है जैसे हमारा मतलब अर्थ है, ठीक है, उसके सेंटर से इक्वेटर को एक लाइन मान लिया जाए, भूमध्य रेखा विषुवत रेखा, उससे उसके सेंटर से जो नॉर्थ या साउथ में लाइंस अगर खींची जाए, पैरेलल लाइंस खींची जाए, तो इक्वेटर से और अर्थ के सेंटर से, मान लीजिए ये अर्थ हो गया, ठीक है, तो ये है हमारा इक्वेटर, तो यहाँ से ये इस लाइन को, तो इक्वेटर और सेंटर को मिला लीजिए, उसके बाद ये लाइन जो बनती है, ये जो एंगुलर डिस्टेंस है, कोणीय दूरी है, इसको बोलते हैं अक्षांश, ठीक है। अगर ये एक डिग्री है उसको बोलेंगे एक डिग्री अक्षांश, या फिर आगे दो डिग्री, उसी तरीके से कुल मिला के जो हमारा विषुवत रेखा है, भूमध्य रेखा, इक्वेटर रेखा है, ठीक है, उससे 90 डिग्री के मतलब अगर नाइन नाइन्टी पार्ट उसका किया जाए तो प्रत्येक पार्ट जो बनता है वो एक डिग्री अक्षांश बनाता है, ओके, वो एक डिग्री अक्षांश बनता है। पिछले पीछे आते हैं। और अक्षांश रेखाएं वो काल्पनिक रेखाएं हैं जो पृथ्वी की चारों ओर पूर्व से पश्चिम दिशा में, ये लाइन इंपॉर्टेंट है, पूर्व से पश्चिम दिशा में इक्वेटर या विषुवत रेखा के समानांतर खींची गई हैं, जैसे मैंने दिखाया आपको, ठीक है। ये पृथ्वी हो गई तो ये हो गया इक्वेटर, इसके ऊपर मतलब नॉर्थ या साउथ में पैरेलल लाइंस, समानांतर लाइंस जो खींची गई हैं वही हैं अक्षांशीय रेखाएं, ठीक है।
ये पूर्व से पश्चिम में खींची जाती हैं और इक्वेटर के पैरेलल होती हैं। ये बताने का बड़ा मतलब खास ध्यान इसलिए दिया जा रहा है क्योंकि ये क्वेश्चन में पूछा जा चुका है, ठीक है। आपको एक और रेखा पता होगा, वो है देशांतर रेखाएं, ठीक है। देशांतर रेखाएं जो होती हैं वो आपस में पैरेलल नहीं होती, लेकिन विषुवत रेखा के पैरेलल ये होती हैं अक्षांश रेखाएं, ठीक है। लैटिट्यूडनल लाइंस जो होती हैं वो पैरेलल होती हैं आपस में भी और विषुवत रेखा के इक्वेटर के भी, लेकिन जो वो होती हैं देशांतर रेखा वो पैरेलल नहीं होती, ठीक है। अक्षांशों को अंशों मिनटों सेकंडों में दर्शाया गया। मैंने बताया कि एंगुलर डिस्टेंस होता है, कोणीय दूरी, ठीक है। पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटने वाला इक्वेटर या भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा बोला जाता है। Okay, moving on to the next slide. विषुवत रेखा, इसमें बताया गया कि जो इक्वेटर है उसके जो नॉर्थ में है, ठीक है, उसको हम उत्तरी गोलार्ध बोलते हैं, उसके जो साउथ में उसको सदर्न हेमिस्फीयर या दक्षिणी गोलार्ध बोला जाता है, ठीक है। उसी हिसाब से नॉर्थ में जो उत्तरी गोलार्ध में जो उन्हें उत्तरी अक्षांश रेखाएं और दक्षिणी गोलार्ध की रेखाओं को, अक्षांशीय रेखाओं को दक्षिणी गोलार्ध की रेखाएं बोला जाता है, ठीक है। इसमें आप ये भी देख सकते हैं कि ये हमारा जो प्राइम मेरिडियन है, जीरो देशांतर, जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड, ठीक है, उसको प्रधान याम्योत्तर रेखा भी बोलते हैं, जो कि ग्रीनविच रेखा भी है, प्राइम मेरिडियन लाइन भी है, ठीक है। तो उसके पश्चिम में पश्चिमी देशांतर रेखा बोलते हैं और उसके पूर्व में पूर्वी देशांतर रेखा। Okay, now moving on to the next slide. अब इसमें बताया गया है कि अगर हम अक्षांश रेखाओं को, ठीक है, मतलब एक एक डिग्री के अंतराल पर खींचा जाए तो नॉर्थ में जो बनती हैं, ठीक है, जो नॉर्थ में बनती हैं इक्वेटर के नॉर्थ में वो एटी नाइन, एटी नाइन अक्षांश रेखाएं बनेंगी, ठीक है, क्योंकि पूरा नाइन्टी डिग्री कवर करता है। तो पहला तो इक्वेटर हो गया, कॉमन हो गया, उसके बाद एटी नाइन रेखाएं खींची जाएंगी नॉर्थ में, उसी तरीके से साउथ में भी एटी नाइन रेखाएं खींची जाएंगी। तो सब जो दो रेखाओं के बीच की दूरी होती है, कोणीय दूरी, वो एक डिग्री अक्षांश कहलाती है, ठीक है। तो कुल मिला के पूरी अक्षांश रेखाएं कितनी हो गई, वन सेवेंटी नाइन, एक सौ उन्यासी अक्षांश रेखाएं। कुल मिला के पूरी अक्षांश रेखाएं एक सौ उन्यासी अक्षांश रेखाएं, नवासी नॉर्थ की, नवासी साउथ की और बीच में इक्वेटर, ठीक है, इक्वेटर हो गया। और किन्हीं दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी जो होती है वो 111 किलोमीटर होती है। मतलब कि ये हमारा इक्वेटर हो गया, तो उसके ये जो नॉर्थ में है, अगर मान लीजिए ये एक डिग्री है, एक डिग्री अक्षांश रेखा है, तो इसका जो डिस्टेंस होगा इसके बीच की वो 111 किलोमीटर होगी, ठीक है। इस मैप में आप अगर देखें तो इसमें देशांतर वाला दिखाया गया, हालांकि दोनों का मतलब एक जो एवरेज डिस्टेंस है वो सेम ही है। दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी भी लगभग 111 किलोमीटर है और दो अक्षांश रेखाओं की दूरी के बीच की दूरी जो है, मतलब एक डिग्री अक्षांश रेखा और एक डिग्री देशांतर रेखा के बीच की दूरी जो होती है वो 111 किलोमीटर होती है। लेकिन ये जो देशांतर रेखाएं हैं उनमें थोड़ा केस अलग होता है। दक्षिणी ध्रुव और उत्तरी ध्रुव, नॉर्थ और साउथ पोल पर देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी एकदम जीरो हो जाती है। अगर आप देखें यहाँ पर आके एकदम से सट जाती हैं पूरा ना, तो यहाँ पर इनके बीच की कोई दूरी नहीं थी। ये यहाँ से दूरी करते करते यहाँ आके जो है इनकी दूरी बढ़ती जाती बढ़ती जाती है, इक्वेटर पे आके सबसे ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। इक्वेटर पे आके सबसे ज़्यादा हो जाती है, कितनी हो जाती है, एक सौ ग्यारह दशमलव तीन दो किलोमीटर, ठीक है। एक सौ ग्यारह दशमलव तीन दो किलोमीटर दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी मैक्सिमम होती है। वो कहाँ पे होती है? वो इक्वेटर पे, भूमध्य रेखा पे होती है, ओके। अब देखिए आते हैं हम prime meridian Greenwich mean time पर, ठीक है। साउथ पोल और नॉर्थ पोल, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली एक काल्पनिक रेखा जो ग्रीनविच से होते हुए जाती है उसको खींचा जाता है, ठीक है। तो उसको बोलते हैं प्राइम मेरिडियन या ग्रीनविच मीन टाइम, क्योंकि ये ग्रीनविच सिटी से जो यूके है, ठीक है, इंग्लैंड के ग्रीनविच सिटी से होते हुए जाती है, इसलिए इसे ग्रीनविच मीन टाइम बोला जाता है। अब ग्रीनविच मीन टाइम के पश्चिमी जो है उसको पश्चिमी गोलार्ध और जो उसकी पूर्वी साइड में जो एरिया है उसको पूर्वी गोलार्ध भी बोला जाता है। ग्रीनविच मीन टाइम को जीरो डिग्री देशांतर रेखा भी बोला जाता है, ठीक है। जीरो डिग्री देशांतर, prime meridian, Greenwich mean time, प्रधान याम्योत्तर रेखा या जीरो डिग्री देशांतर, यह लंदन के ग्रीनविच शहर से होकर गुजरती है, ओके। इसमें कुछ और चीज़ें आप देख सकते हैं, जैसे कि ये हो गया, ठीक है, प्राइम मेरिडियन हमारा हो गया, ओके। फिर आर्कटिक सर्कल, अच्छा यहाँ से इक्वेटर शुरू कर, इक्वेटर क्या होता है, जीरो डिग्री वो होता है अक्षांश, ठीक है, जीरो डिग्री लैटिट्यूड। उसके twenty three degree and thirty minute पे, twenty three degree thirty minute north पे जो होता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर या कर्क रेखा, ठीक है, और नॉर्थ हेमिस्फीयर में। और उसके इक्वेटर के साउथ में twenty three degree thirty minute south में मकर रेखा या ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न होता है, ठीक है। और छियासठ डिग्री थर्टी मिनट नॉर्थ पे आर्कटिक सर्किल बनता है और छियासठ degree sixty six degree thirty minute south पे अंटार्कटिक सर्किल बनता है, ठीक है। ये बेसिक सी बातें थी। प्रधान याम्योत्तर के पूर्व एवं पश्चिम में उत्तरी ध्रुव एवं दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली काल्पनिक रेखाओं को देशांतर रेखाएं बोला जाता है, ठीक है। देशांतर रेखाएं समांतर नहीं होती हैं, ये मैंने पहले ही बता दिया, जबकि अक्षांशीय रेखाएं समांतर होती हैं, ठीक है। देशांतर रेखाएं ऐसे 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 खींची जाती हैं क्योंकि ध्रुवों पर जाके इनको मिलना होता है, ठीक है। और ये जो अक्षांशीय रेखाएं हैं लैटिट्यूड, वो पैरेलल होती हैं, ठीक है। ध्रुवों से विषुवत रेखा की ओर बढ़ने पर, अर्थात पोल से यहाँ लैटिट्यूड की तरफ, ये इक्वेटर की तरफ बढ़ने पर जो अच्छा ये देशांतर रेखाएं इनके बीच की दूरी बढ़ती जाती है। आप देख सकते हैं यहाँ पर दोनों आके मिल गई, फिर यहाँ से डिस्टेंस बढ़ता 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 आके इक्वेटर पे सबसे ज़्यादा हो जाता है, कितना हो जाता है, एक सौ ग्यारह दशमलव तीन दो किलोमीटर, ठीक है। मैक्सिमम दूरी दो देशांतर रेखाओं के बीच की जो होती है वो कहाँ पे होती है, विषुवत रेखा पे होती है, और साथ ही साथ वो कितनी होती है, एक सौ बारह, एक सौ ग्यारह दशमलव तीन दो किलोमीटर, ठीक है। ये कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है जो कि क्वेश्चन में पूछे गए हैं। अब देखिए जो चीज़ें हाईलाइट कर दी गई हैं, ठीक है, जो भी हाईलाइट की ये सब एकदम क्वेश्चन है, ठीक है, क्वेश्चन और उसके आंसर हैं, ये सब पूछे जा चुके हैं। तो जब मैं क्वेश्चन भी कराऊंगा, ठीक है, जो क्वेश्चन पूर्वावलोकन में दिया उसको भी कराएंगे, तो उसमें रिपीट नहीं किया जाएगा कि सारे के सारे बेसिक से बेसिक लेके एकदम क्वेश्चन कराएं। उसको आप यहाँ पे देख लीजिए, भारत पूरी पूर्णतया उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। ये बहुत ही स्वीपिंग स्टेटमेंट है, ठीक है, मतलब कि पूर्णतया पूरी तरीके से कम्प्लीटली या एकदम से नहीं, ये सब जो स्टेटमेंट होता है जनरली रॉन्ग होते हैं, लेकिन यहाँ पर ये एक्सेप्शन है। भारत पूरी तरीके से सिर्फ उत्तरी गोलार्ध में ही नहीं कि पूर्वी गोलार्ध में भी स्थित है। भारत पूरी तरीके से उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में स्थित है, ठीक है। भारत का जो अक्षांशीय विस्तार है six degree forty five minute उत्तर, ठीक है, six degree forty five minute उत्तरी अक्षांश और सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश के मध्य में है। तो देख सकते हैं कि दोनों अक्षांश जो है वो उत्तरी ही है, अर्थात ये पूरी तरीके से उत्तरी गोलार्ध में है, ठीक है। लेकिन अगर आप भूमि लैंड, मेन लैंड या भूमि की बात करें, मुख्य भूमि की बात करें, तो जो हमारा सबसे साउथ वाला पॉइंट है वो है आठ डिग्री फोर मिनट। कि अगर ओवरऑल पूरे भारत की अक्षांशीय विस्तार की बात किया जाएगा तो वो होगा छः डिग्री पैंतालीस मिनट उत्तर से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तर। लेकिन अगर मेन लैंड की बात की जाए तो वो होगा आठ डिग्री फोर मिनट उत्तर से सैंतीस डिग्री सिक्स मिनट उत्तरी अक्षांश तक, ठीक है। और साथ ही साथ अगर हम ईस्ट टू वेस्ट एक्सटेंशन या पूर्व से पश्चिम का अपना विस्तार देखें, जो कि देशांतर रेखाओं में होगा, तो सबसे जो पश्चिम में है, जो कि गुजरात में ही आएगा, हमारा सबसे पश्चिमी राज्य गुजरात है, वहाँ पर ये अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर से और सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट, कहाँ पे आएगा सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट, ये आएगा अरुणाचल प्रदेश में। हमारा अरुणाचल प्रदेश जो है वो सबसे पूर्वी राज्य है भारत का, और गुजरात जो है सबसे पश्चिमी राज्य है। गुजरात में अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर देशांतर से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य फैला हुआ। तो आप देख सकते हैं दोनों में पूर्वी देशांतर है। पूर्वी देशांतर का मतलब क्या हुआ कि भारत पूरी तरीके से पूर्वी गोलार्ध में है, ठीक है, उत्तरी गोलार्ध और पूर्वी गोलार्ध, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखें। ट्रॉपिकल रीजन, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र। उष्णकटिबंधीय क्षेत्र क्या होता है? जैसे जो हमारा वो हो गया मैप हो गया, ठीक है, उसमें जो ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, कर्क रेखा और मकर रेखा, ठीक है। कर्क रेखा की पोजीशन क्या होती है? तेईस डिग्री थर्टी मिनट नॉर्थ, ठीक है, और मकर रेखा की तेईस डिग्री थर्टी मिनट साउथ, ठीक है। तो ये कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच की जो दूरी होती है उसको मतलब जो एरिया होता है उसको बोलते हैं ट्रॉपिकल रीजन, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र, ठीक है। और इसके ऊपर जो होता है यहाँ आर्कटिक और अंटार्कटिक रीजन तक, उसको बोल उसको बोलते हैं उपोष्ण, ठीक है, उपोष्ण या सब ट्रॉपिकल जोन, इंग्लिश में सब ट्रॉपिकल जोन बोला जाता है। तो भारत जो है उष्ण और उपोष्ण दोनों कटिबंधों, tropical and sub tropical regions दोनों में है। क्यों? क्योंकि ट्रॉपिकल रीजन तो तेईस डिग्री तीस मिनट तक होता है, ठीक है, उत्तर और दक्षिण में, उसके ऊपर भी भारत का विस्तार है सैंतीस डिग्री छः मिनट तक, इसीलिए वो उपोष्ण में भी आएगा, सब ट्रॉपिकल में भी और ट्रॉपिकल में भी आएगा। ओके, तो इसमें कुछ बेसिक सी बातें बताई गई हैं कि जैसे जीरो डिग्री अक्षांश से नाइन्टी डिग्री अक्षांश की तरफ जाने पर दिन और रात की अवधि में अंतर आता है। आपको पता है ध्रुवों पर जाते जाते छः महीने की रात छः महीने का दिन हो जाता है, ठीक है, तो बहुत बेसिक सी बातें हैं। अब आते हैं क्वेश्चन पर सीधे। सिक्किम से गुजरने वाला अक्षांश निम्नलिखित में से किस से होकर गुजरेगा? अब ये इतना कह सकते हैं कि बाहियात सा क्वेश्चन है, ओके, क्योंकि भाई कैसे एक अगर आपको हल्का सा आइडिया है तो, तो ठीक है, मैप का आइडिया नहीं तो कैसे पता कौन सा अक्षांश सिक्किम से जा रहा है और कौन सा अक्षांश जो है इन राज्यों में से वही सेम अक्षांश जाएगा। लेकिन जब आपको मैप का एक बेसिक सा आइडिया होता है तो आपको पता होता है कि यहाँ सिक्किम की रिलेटिव पोजीशन क्या है, ठीक है। उसी तरीके से वहाँ से जितने भी अक्षांश जाएंगे, ये देखिए ये वाला कहाँ से जा सकता, पूरा सिक्किम कहीं से भी गुजरे, यहाँ से लेके इतना वो पूरा जो है राजस्थान से गुजर रहा है, ठीक है, वो राजस्थान से गुजर रहा है। तो इसलिए या आप, अगर आपको मतलब मैप का आइडिया होता बेसिक, तो आप ये क्वेश्चन आराम से कर सकते थे कि सिक्किम से गुजरने वाला अक्षांश जो है वो राजस्थान से जा रहा है। हिमाचल प्रदेश, पंजाब, जम्मू कश्मीर तीनों जो है ये राजस्थान से ऊपर वाले अक्षांश में है, जो कि सिक्किम में नहीं आते, ठीक है। अगला क्वेश्चन और भी ज़्यादा वाहियात टाइप का है। अब चूंकि ये राजस्थान पीसीएस का है तो एक्सपेक्ट किया जा सकता है उन्होंने अपने डिस्ट्रिक्ट्स के बारे में पूछा है कि हमारे डिस्ट्रिक्ट्स में पूर्व सेवेंटी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा कहाँ से गुजरती है, ठीक है। जोधपुर हो गया, धौलपुर हो गया, जैसलमेर, नागौर। आपको इसमें बताना है कि सबसे पश्चिमी सबसे पश्चिमी डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, क्योंकि आपको पता है कि सिक्सटी एट डिग्री, ठीक है, सिक्सटी एट डिग्री जो है वो हमारा मतलब क्या बोलते हैं गुजरात है, गुजरात का एकदम वेस्टर्न पॉइंट है, ठीक है। और वहाँ से थोड़ा सा मुश्किल से दो डिग्री का ही डिफरेंस है, सेवेंटी डिग्री पूर्व पूर्वी देशांतर। तो इसका मतलब ये है कि जो आ, राजस्थान की जो मतलब एकदम वेस्टर्न पॉइंट है, जो राजस्थान का सबसे पश्चिमी पॉइंट है, वहीं से कहीं से ये, अ, 70 डिग्री वाला देशांतर रेखा जाएगी, ठीक है। तो सबसे पश्चिमी पॉइंट, सबसे पश्चिमी जिला राजस्थान का कौन है, यही पूछ रहे हैं ये, ठीक है। अगर आपको ये आइडिया है तो आपको पता चल सकता है कि जैसलमेर ही उनका सबसे ज़्यादा शुष्क, सबसे ज़्यादा, अ, मरुस्थलीय एरिया, सबसे ज़्यादा पश्चिमी एरिया है, ठीक है, जैसलमेर से जाता है। नहीं आइडिया है तो फिर दिक्कत होगी, क्योंकि सत-, 70 डिग्री पूर्वी देशांतर से कौन जाते हैं ये इतना आसान नहीं पता लगाना। अब हम थोड़ा रिलेटिव, अ, पोजीशन इन, इन डिस्ट्रिक्ट्स की देख लेते हैं, ठीक है। ये देखिए जैसलमेर हो गया आपका सबसे पश्चिम में राजस्थान में, ठीक है। उसके बाद धौलपुर जो अगर देखा जाए, धौलपुर होता है यहाँ आगरा के आसपास कहीं, ठीक है। आगरा से बस जाती है धौलपुर के लिए। आगरा वाले तो अक्सर इस क्वेश्चन को बड़े आराम से मतलब एक ऑप्शन तो एलिमिनेट कर सकते हैं कि धौलपुर तो होगा ही नहीं करेगा, क्योंकि धौलपुर तो आगरा के से सटा हुआ डिस्ट्रिक्ट है जो कि राजस्थान का है, आगरा यूपी का है, ठीक है। और यहीं धौलपुर से ऊपर भरतपुर है। आप, आप यहाँ देखें बाड़मेर, बाड़मेर का जो एरिया है, ठीक है, और इधर बीकानेर एरिया है, ठीक है। तो सबसे वेस्टर्न जो है वो जैसल, जैसलमेर है, और कह सकते हैं कि सबसे जो ईस्टर्न होगा राजस्थान का वो धौलपुर होना चाहिए। I am not sure about that, still I think that's the eastern most point of Rajasthan. Okay, तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि कैसे हमें मतलब मैप के बेसिक नॉलेज से क्वेश्चन सॉल्व किया जा सकता है। अगला जो चैप्टर है उसमें आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि आगे देखिए कंटेंट आपको अच्छा लग रहा है, ठीक है, एंड वे ऑफ एक्सप्लेनेशन अच्छा लग रहा है, आपको लग रहा है कि हाँ कुछ चीज़ें दिमाग में रिटेन कर पा रहे हैं, ठीक है, देख देख के, तो आगे भी मैं इसी तरीके से कंटेंट लाऊंगा। ओके, तो आपको आगे भी जारी रखना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लेकिन लाइक तो आपको करना ही करना है। लाइक मेरे एफर्ट के लिए सिर्फ करिए, क्योंकि भाई ठीक ठाक एफर्ट लगता है, ठीक है, कंटेंट बनाना फिर उसके बाद डिलीवर करना, तो उस एफर्ट के लिए लाइक करिए। अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है अच्छे से तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, ठीक है। Moving on to the next chapter, that is Bharat एवं कर्क रेखा, India and tropic of Cancer. तो इसको तो मैंने पहले ही एक्सप्लेन कर दिया कि 23 डिग्री 30 मिनट नॉर्थ अक्षांश को कर्क रेखा बोलते हैं, ठीक है, जो कि भारत के लगभग मध्य से होकर जाती है। अभी आपको मैप में दिखा दिया जाएगा। भारत के 8 राज्यों से होकर ये कर्क रेखा गुजरती है। कौन कौन से राज्य हैं? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। फिर से रिपीट करता हूँ, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम से कुल 8 राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है, जो कि भारत का लगभग मध्य से गुजरती है, ठीक है। अब इसको याद करने का थोड़ा सा एक ट्रिक देख लेते हैं।
मित्र पर गमछा झार, ठीक है, मैंने इसका ट्रिक जब ढूंढा तो इंटरनेट कुछ ऐसा मिला, मित्र पर गमछा झार। आप अपने तरीके से अगर कुछ बनाए हैं तो वो अच्छी बात है, लेकिन ये काफ़ी अच्छा तरीका है, ठीक है। मित्र माने हो गया, मित्र का मी से मिजोरम हो गया, ठीक है, त्रा से त्रिपुरा हो गया, ओके, और पा से, पा से हो गया आपका पश्चिम बंगाल, रा से राजस्थान, ठीक है, राजस्थान, गा से गुजरात, मा से मध्य प्रदेश, छा से छत्तीसगढ़, झार से झारखंड, ओके। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं मित्र पर गमछा झाड़ने से आपको जो है कर्क रेखा कहाँ कहाँ पार कर रही है वो पता चल जाएगा, ओके। अब थोड़ा सा और चीज़ यहाँ पे अगर आप ये देखिए कि जो ये मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल, वो एकदम कर्क रेखा ना, ये देखिए कर्क रेखा जा रही है यहाँ से, इसके साउथ में है, ओके, ठीक है। उसी तरीके से जो झारखंड की कैपिटल है वो रांची, रांची भी इसके साउथ में है। कर्क यहाँ पे देखिए कर्क रेखा के साउथ में रांची है, कर्क रेखा के साउथ में भोपाल है, ओके। लेकिन त्रिपुरा की जो कैपिटल है अगरतला, ये देखिए त्रिपुरा की कैपिटल जो है अगरतला, वो कर्क रेखा के नॉर्थ में है, ठीक है। तो इस तरीके से उसमें मतलब क्वेश्चन पूछा जा सकता है, आपको तैयार रहना होगा कि भाई इसके मतलब कर्क रेखा के उत्तर में कौन है, कर्क रेखा के दक्षिण में कौन है। चूँकि ये कैपिटल हैं तो बहुत ही ज़्यादा चांसेस हैं कि पूछे जाएँ। अभी आपको बहुत ही मतलब माइन्यूट माइन्यूट डिटेल वाले क्वेश्चन भी देखने को मिलेंगे, बहुत ही इंटरेस्टिंग, बड़ा मज़ा आता है जब थोड़ी छोटी ऐसे छोटी छोटी डिटेल वाले क्वेश्चन सॉल्व करने को मिल जाते हैं ना, बड़ा मज़ा आता है, क्योंकि दिमाग बहुत लगता है उसमें। सूर्य के उत्तरायण, ठीक है, सूर्य के उत्तरायण भूमध्य रेखा के उत्तर होने के बाद से उत्तरी गोलार्ध में दिनों की अवधि बढ़ने लगती है। बहुत ऑब्वियस सी बात है, सबको पता है। उत्तरी गोलार्ध में गर्मियों के दिनों में, ठीक है, दिनों की जो मतलब टाइमिंग है, अवधि है, ड्यूरेशन है, वो बढ़ती रह बढ़ती जाती है, ठीक है। और जाते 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 पहुंच गए, अगर आप नॉर्थ पोल तक पहुंच गए, ठीक है, उत्तरी ध्रुव तक, तो वहाँ पर छः छः महीने का दिन और रात होता है, ठीक है। इक्कीस जून scorching summer heat, summer solstice जिसको बोलते हैं, इक्कीस जून का वो दिन होता है समर सोल्स्टाइस। एक बेसिक इन्फॉर्मेशन है, फैक्चुअल क्वेश्चन भी हो सकता है आपके यूपीपी या एस एस सी वगैरह के लिए, ठीक है। सूर्य उत्तरायण की स्थिति में सर्वोच्च पॉइंट पर होता है, ठीक है। जून माह में कर्क रेखा के उत्तर जाने पर दिनों की अवधि बढ़ने लगती है, जो कि मैंने पहले ही बता दिया। माही नदी कर्क रेखा को दो बार पार करती है, ठीक है। ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। माही नदी दुनिया की एक इकलौती ऐसी नदी है, यहाँ पे देखिए मध्य प्रदेश से शुरू होके ऐसे ऐसे आते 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 गुजरात को काटते हुए ये सीधे जो है गल्फ ऑफ खंबत में गिर जाती है। लेकिन इस बीच ये कर्क रेखा, ये जो कर्क रेखा जा रही है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इसको दो बार काटती है, ठीक है। अब इसको इसके साथ एक बोनस पॉइंट आपको मैं देना चाहूँगा कि दुनिया में दो नदियाँ और भी हैं जो इक्वेटर यानी कि भूमध्य रेखा को और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न यानी कि मकर रेखा को भी काटती हैं दो बार, ठीक है। माही रिवर जो इंडिया की है वो कर्क रेखा को दो बार काटती है, ठीक है। और जो इक्वेटर को काटने वाली जो रिवर है वो है कांगो रिवर, जिसको कि जायरे रिवर भी बोलते हैं, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कांगो रिवर जो है वो इक्वेटर को, भूमध्य रेखा को दो बार काट रही है। साथ ही साथ लिम्पोपो रिवर, ठीक है, लिम्पोपो रिवर जो है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न या यूँ कहें कि मकर रेखा को दो बार काट रही है। तो ये एक थोड़ा सा बोनस पॉइंट था। Okay, now coming to the questions. जैसे मैंने बताया कि मैं सारे क्वेश्चन तो नहीं कराऊंगा, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है या जो उन पॉइंट्स जो मैं, मैंने फैक्ट्स डिस्कस किए उसमें नहीं आ पाए उनको कराया जाएगा, ठीक है। तो कर्क रेखा किस राज्य से नहीं गुजरती है, ठीक है। अब देखिए मित्र पर गमछा झाड़ेंगे तो आपको यहाँ से निकल के आ जाएगा कौन सी ऐसी, कौन सा ऐसा राज्य है जहाँ से कर्क रेखा नहीं गुजरती। तो मित्र माने मिजोरम, ठीक है, त्रा माने त्रिपुरा, गमछा छा से छत्तीसगढ़, तो ये तीनों तो कट गए, मणिपुर बच गया, ठीक है। एक माँ है, एक गमछा वाला माँ है, तो जो माँ है वो मध्य प्रदेश है, इसको याद रखिएगा। अगर तो पता चले कि मणिपुर भी आप काट दो, तो मणिपुर से जो कर्क रेखा नहीं गुजरती है, जबकि छत्तीसगढ़, मिजोरम और त्रिपुरा से गुजरती है, ठीक है। अब देखिए आ गया ना टेक्निकल टाइप का क्वेश्चन, एकदम कॉम्प्लिकेटेड। कर्क रेखा के निकटतम दूरी वाला पर कौन स्थित है, ये मज़ेदार क्वेश्चन है एकदम से, ठीक है। कर्क रेखा से निकटतम दूरी पर कौन स्थित है? अगरतला, गांधीनगर, उज्जैन, जबलपुर। कैसे पता चलेगा? नहीं पता चलेगा। कौन याद करे कि 23 डिग्री 30 मिनट से नॉर्थ से कौन कौन सी सिटीज वहाँ पे स्थित हैं, ठीक है। लेकिन कितनी बार पूछा गया है, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने का फ़ायदा देखिए, एक बार आप सॉल्व कर लेते, कई बार उसको पूछा पूछा जाता है, जिससे कि ऐसे जो बहुत कठिन सवाल होते हैं वो इसी तरीके से बन जाते हैं कि एक तो आपको याद रहता है, ठीक है, और दूसरे जब आप एनालिटिकल वे में, जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ, इस तरीके से जब आप पढ़ते हैं क्वेश्चंस को ना, तो फिर चीज़ें मतलब इसको घुमा फिरा के भी पूछेगा तब भी आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पे देखते हैं इनकी रिलेटिव अक्षांशीय स्थिति। अगरतला जो कि त्रिपुरा की कैपिटल है उसकी अक्षांशीय स्थिति है तेईस डिग्री पचास मिनट नॉर्थ उत्तर, ठीक है। मैंने बताया था कि अगरतला जो कर्क रेखा के नॉर्थ में है, ठीक है। गांधीनगर, गांधीनगर की स्थिति है तेईस डिग्री उन्नीस मिनट उत्तर, यानी कि ये साउथ में है, कर्क रेखा के साउथ में है गांधीनगर, ठीक है। जबलपुर, जबलपुर है 23 डिग्री 11 मिनट नॉर्थ, ये भी आ, मतलब कि जबलपुर जो है वो भी कर्क रेखा के साउथ में है, ओके। उज्जैन तेईस डिग्री नौ मिनट उत्तर, तो ये भी जो है कर्क रेखा के साउथ में है। तो देखा जा सकता है सबसे कम डिस्टेंस जो दूरी पे जो है वो गांधीनगर है, ठीक है। गांधीनगर जो है कर्क रेखा के सबसे पास में इन सारे चारों ऑप्शंस में से है। तो अगर इनकी वो हम देखें नॉर्थ टू साउथ पोजीशन देखें तो सबसे नॉर्थ में इनमें आ जाएगा अगरतला, ठीक है, उसके बाद गांधीनगर, फिर उसके बाद जो है जबलपुर, उससे भी साउथ में उज्जैन। तो उज्जैन इन चारों में सबसे साउथ में है, अगरतला इनमें नॉर्थ में है, ठीक है। लेकिन रिलेटिव पोजीशन में देखा जाए तो गांधीनगर कर्क रेखा के पास में है ज़्यादा। यहाँ से थोड़ा एक बार हम लोग वो देख लेते हैं मैप में कि कौन कौन कहाँ पे स्थित है, ठीक है। ये हो गया आपका अगरतला, कैपिटल है त्रिपुरा की। गांधीनगर, ठीक है, ये गांधीनगर हो गया, उज्जैन हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप इनकी रिलेटिव पोजीशन देखें। जबलपुर यहाँ पे है, तो एकदम लाइन से लगे हुए हैं सब, ठीक है, लाइन से लगे हुए हैं, लेकिन बहुत हल्का सा माइन्यूट सा डिस्टेंस। तो इसको तो आप ऐसे नहीं सॉल्व कर सकते थे, ठीक है, ऐसे नहीं सॉल्व कर सकते थे। लेकिन हाँ, रिपीटेड क्वेश्चन है तो एक बार अगर आप किए रहे होंगे दोबारा जो आएगा तो आराम से आंसर लगा सकते हैं। अब इस मैप को दिखाने का मकसद ये है कि गांधीनगर एकदम इधर है, फिर उज्जैन यहाँ पे आ गया एम पी में, गांधीनगर गुजरात में है, जबलपुर भी एम पी में है, मध्य प्रदेश में, ठीक है। तो आगे से जब कभी उज्जैन या जबलपुर का ईस्ट टू वेस्ट पूछ ले, तो इस तरीके से आप आगे जो है आपको फ़ायदा रहेगा। यहाँ पे ये भी, ये भी देख सकते हैं कि भोपाल जो है उज्जैन और जबलपुर के मध्य में है, ठीक है, ईस्ट और वेस्ट में। अगला क्वेश्चन, कर्क रेखा के निकट कौन है? कर्क रेखा के निकट कौन है? दिल्ली, कोलकाता, जोधपुर, नागपुर। आपको थोड़ा सा देखिए ऑप्शन एलिमिनेशन कैसे किया जाता है, ठीक है। दिल्ली किसी हिसाब से मित्र पर गमछा झाड़ने में आता ही नहीं है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए दिल्ली जो है, अगर आप उसमें देखेंगे आठ राज्यों में उसमें ही नहीं शामिल है, तो दिल्ली का तो कोई चांस ही नहीं बनता। उसी हिसाब से नागपुर का भी चांस नहीं बनता, ठीक है। नागपुर महाराष्ट्र का की एक सिटी है, ठीक है। तो जोधपुर जो है राजस्थान का मतलब डिस्ट्रिक्ट है, और कोलकाता वेस्ट बंगाल की कैपिटल है, ठीक है। तो आपको पता है पश्चिम बंगाल और राजस्थान आते हैं मित्र पर गमछा झाड़ने में, तो कम से कम दिल्ली और नागपुर, दिल्ली और नागपुर को आप एलिमिनेट कर सकते हैं। जब दो ऑप्शन में आ जाए तो पक्का आपको कोई ना कोई आंसर लगाना ही लगाना है। लेकिन यहाँ पर कैच देखिए, कैच ये है कि अगर नॉर्थ और साउथ पूछ लेगा, ठीक है, तो आप कर्क और मकर रेखा के बेस पर इनकी रिलेटिव पोजीशन नहीं बता पाएंगे। इसके लिए आपको मैप देखना पड़ेगा, मैप में थोड़ा सा ध्यान से याद रखना पड़ेगा। दिल्ली तो काफ़ी नॉर्थ में, ठीक है, दिल्ली को आप दरकिनार कर दिए, लेकिन यहाँ पर नागपुर की अक्षांशीय स्थिति देखिए, नागपुर की अक्षांशीय स्थिति है इक्कीस डिग्री नौ मिनट नॉर्थ, जो कि अगर आप तेईस डिग्री थर्टी मिनट नॉर्थ में देखें तो लगभग दो डिग्री इक्कीस मिनट का डिफरेंस आता है, दो डिग्री इक्कीस मिनट का डिफरेंस, ठीक है। और दिल्ली तो काफ़ी ऊपर है, अट्ठाईस डिग्री पच्चीस मिनट नॉर्थ, ठीक है। कोलकाता की देखेंगे तो बाईस डिग्री तीस मिनट उत्तर, तो ये एक डिग्री का डिफरेंस है, तो कोलकाता काफ़ी पास में नज़र आ रहा है, ठीक है। ये हो गया हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, बाईस बाईस डिग्री तीस मिनट मतलब कोलकाता भी जो है वो इसके साउथ में है, ठीक है, मतलब कर्क रेखा के दक्षिण में है कोलकाता। और जोधपुर, जोधपुर तो छब्बीस डिग्री पे है, छब्बीस डिग्री मतलब लगभग जो है two degree thirty minute, two degree thirty minute का डिस्टेंस है, ठीक है। तो ये देखिए नागपुर से भी ज़्यादा दूर है, नागपुर से भी ज़्यादा दूर है ये जोधपुर। अलग बात है कि राजस्थान का एक ज़िला है जोधपुर, लेकिन नागपुर जो है महाराष्ट्र का एरिया है, लेकिन नागपुर कर्क रेखा के पास में है जोधपुर की तुलना में, ठीक है। और कोलकाता का हमने बता ही दिया। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। जून माह में किन स्थानों में से कहाँ पर दिन की अवधि अधिकतम होगी। बेसिक सी बात है, आपको एक हल्का सा आइडिया होना चाहिए कि पूछ रहा है कि जून के महीने में अर्थात समर सोल्स्टाइस में, ठीक है, जब नॉर्थ हेमिस्फीयर में सूर्य होता है उत्तरी गोलार्ध में, तब दिनों की अवधि कहाँ पे ज़्यादा होगी। तो ऑब्वियस सी बात है, जब हम इक्वेटर से ऊपर जहाँ जाते हैं, जैसे जैसे आगे ध्रुवों की तरफ बढ़ते जाते हैं, तो जो एरिया होता है वहाँ पर दिनों की अवधि बढ़ती जाती है। तो इसमें देखना बस इतना है कि सबसे नॉर्थ में, इन चारों सिटीज़ में सबसे नॉर्थ में कौन है, ठीक है। सबसे साउथ में तो आपका चेन्नई आ जाएगा, ठीक है। दिल्ली सबसे नॉर्थ में है, भोपाल मिडिल में आ जाएगा, हैदराबाद और भोपाल के साउथ में है, ठीक है, चेन्नई और साउथ में। तो सबसे कम इनमें चेन्नई में होना चाहिए दिन, दिन की अवधि, सबसे ज़्यादा दिल्ली में होना चाहिए, ठीक है। Okay friends, that's all from this lecture. I hope कि आप लोगों को कुछ नया तरीका ज़रूर देखने को मिला होगा। uh, मैंने कोशिश किया कि ज़्यादा से ज़्यादा मैप से दिखा के आपको जो है चीज़ें सिखाऊं, क्योंकि जैसा कि कहा गया ना कि सुनने से बेहतर होता है, मतलब पढ़ने से बेहतर होता है कि कोई सुन ले, और सुनने से भी बेहतर होता कि कोई दिखा दे या देख ले कोई चीज़। तो मैंने कोशिश किया कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको दिखा के मतलब बताऊं। तो जैसा भी लगा ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं, और मेरे एफर्ट के लिए इस लेक्चर को ज़रूर लाइक करें वीडियो को, ठीक है। और अगर मतलब पसंद आया हो, तरीका पसंद आया हो, कंटेंट पसंद आया हो, पीडीएफ आपको चाहिए होगी तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।